Hello guys, good morning to all of you and welcome to all in Highness Academy. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग 16 जनवरी के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। सो, आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली स्वदेशी मशीन पिस्टन का नाम क्या है? So what is the name of India's first indigenous machine piston? So यह आसिम इसका नाम है एंड जो कि भारत में बनाया गया पहला मशीन पिस्टन। आसिम की बात करें तो यह डेवलप किया गया है डीआरडीओ एंड इंडियन आर्मी के द्वारा। And each production cost means प्रत्येक का प्रोडक्शन कॉस्ट की बात करें तो पचास हज़ार रुपीज़ आ रहा है एंड इसका अप्रॉक्स साइज नाइन एम एम है। नेक्स्ट, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का कौन सा चरण शुरू किया गया है? So which phase of Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana launched by PM Narendra Modi recently? So इसका थर्ड फेज था जो कि प्रधानमंत्री द्वारा लॉन्च किया गया है। पीएम के वाई प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की बात करें तो यह लॉन्च किया गया 2015 में एंड यह ministry national skill development corporation minister के अंदर आता है। कॉस्ट, प्रोजेक्ट कॉस्ट की बात करें तो nine hundred forty eight point six crore rupees इस प्रोजेक्ट का लागत है and third phase focus basically किया गया है कोविड रिलेटेड स्किल्स पे। नेक्स्ट, फिनटेक नियो ने एमएसएमईज को प्रीपेड कार्ड जारी करने के लिए किस बैंक के साथ करार किया है? So fintech Neo has tied up with which bank to issue prepaid card. Prepaid card को इशू करने के लिए फिनटेक ने किसके साथ इस बैंक में से टाइड अप किया है? सो यह आईसीआईसीआई बैंक है जिसके साथ यह टाइड अप किया है। आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो सीईओ संदीप बख्शी है, हेडक्वार्टर मुंबई में है एंड टैगलाइन हम है ना ख्याल आपका इस बैंक का टैगलाइन है। नियो सीईओ की बात करें तो विनय बागरी है। नेक्स्ट, निम्न वर्षों में भारत ने किस गणतंत्र दिवस परेड के दौरान सरकार ने किसी देश के प्रमुख की मेजबानी नहीं की? So in which of the following year India did not host a head of government during Republic Day parade? So उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन एंड उन्नीस सौ छियासठ, ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर है जो कि किसी गवर्नमेंट के द्वारा हेड नहीं किया गया। एंड होस्ट की बात करें तो इंडोनेशिया प्रेसिडेंट सुकर्णो जो कि फर्स्ट चीफ गेस्ट थे गणतंत्र दिवस पे 1950 में। नेक्स्ट, भारतीय सेना ने स्विच मानवरहित हवाई वाहनों की खरीद के लिए आइडिया फॉर के साथ कितना फंड अनुबंध पर हस्ताक्षर किया है? So Indian army has signed how much fund contract with Idea for to produce Switch unmanned aerial vehicles? So twenty million dollar का अनुबंधन इस पर साइन किया गया है। इंडियन आर्मी की बात करें तो इंडियन आर्मी डे जो कि 15 जनवरी को प्रत्येक साल मनाया जाता है। And chief of army staff की बात करें तो मनोज मुकुंद नरवाने हैं। And C D S first C D S officer जो कि बिपिन रावत है। And headquarter Indian army की बात करें तो न्यू दिल्ली एंड इसका फॉर्मेशन अठारह सौ पंचानवे में किया गया। Next, Aditya Birla Wellness has partnered with which bank to launch wellness themed credit card? So यह यस बैंक के साथ मिलकर wellness credit card theme credit card को लॉन्च किया है। एंड यस बैंक की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। M D C E O Prashant Kishor है। चेयरमैन की बात करें तो सुनील मेहता है। Next, doctor Harshvardhan has dedicated innovation portal to nation, so which has developed this portal? So doctor Harshvardhan ने इनोवेशन पोर्टल को राष्ट्र समर्पित किया है। सो इसका विकास किसने किया है? सो यह नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन के द्वारा इसका विकास किया गया एंड डेवलप किया गया। एंड एन आई एफ की बात करें तो फॉर्मेशन इसका 2000 में किया गया था। हेड क्वार्टर गांधीनगर में है एंड चेयरपर्सन जो कि पी एस गोयल है। Next, C S I R institute has signed an M O U with which country for collaboration of marine science and technology? So यह रसिया के द्वारा टाइड अप साइन किया गया है इस एम ओ यू को for the collaboration of marine science and technology में जानकारी के लेने के लिए। सी एस आई आर की बात करें तो council of scientific and industrial research है, जिसका फॉर्मेशन 1942 को किया गया। प्रेसिडेंट पी एम जो कि प्रेसिडेंट सॉरी प्रधानमंत्री ऑफ इंडिया इनके प्रेसिडेंट होंगे and director general Shekhar Mande है। Next, which has introduced Colab CAD software for engineers graphics for class eleventh and twelfth? So यह C B S E, N I C and NITI Aayog respective three three के द्वारा, means all of the above इसका आंसर है। एंड ये तीनों के द्वारा कोलैब कैड सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो कि लाया गया है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए। एन आई सी की बात करें तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर है, इसका फॉर्मेशन 1976 में किया गया। हेड क्वार्टर दिल्ली में है and director general Neeta Verma है। एंड यह ministry of electronics and information technology minister के अंडर आता है। Next, who has appointed as the CEO of Intel? Intel के नए सीईओ के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? सो यह पैट गेलसिंगर है जिन्हें नियुक्त किया गया है। एंड गरिमा वर्मा की बात करें तो Garima Verma has named first Indian American digital director in USA. Digital director के रूप में इंडिया के फर्स्ट जो कि यूएसए में चुनी गई है। Next, Sandeep Agarwal has appointed as the chairperson of chairman of the telecom equipment and services export promotion council के चेयरमैन के रूप में संदीप अग्रवाल को चुना गया है। Next, which edition of the largest coastal defence exercise Sea Vigil 21 coordinated by Indian Navy? So इसका सेकेंड एडिशन था and the edition is and this edition is the largest one जो कि Indian Navy and defence exercise Sea Vigil 21 लाया गया। सी गिल 21 की बात करें तो इसका फर्स्ट एडिशन जो कि 2019 में कराया गया था and the defence exercise involve thirteenth coastal state and union territories means इस एक्सरसाइज में तेरह कोस्टल स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को शामिल किया गया है और इस पर एक्सरसाइज किया जाएगा। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ की बात करें तो करमबीर सिंह है। Next, Kayakalp award has been given in which sector? So यह हेल्थ के क्षेत्र में यह अवार्ड को दिया जाता है। कायाकल्प अवार्ड की बात करें तो इस साल इसका फिफ्थ एडिशन था एंड यह ministry of health and family welfare के अंडर आता है, जिनके प्रेजेंट मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन है। स्वच्छ स्वास्थ्य सर्वत्र प्रोग्राम की बात करें तो यह लॉन्च किया गया ministry of health and family welfare with ministry of drinking water and sanitation के द्वारा। Next, which of the following government scheme has completed five years of its operation recently? So यह P M F B Y जो कि पाँच साल सक्सेसफुली कंप्लीट किया है। P M F B Y की बात करें तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना and it is a crop insurance scheme. Basically यह एक क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है जो कि all types of cross crop risk इसमें कवर किया जाएगा। यह लॉन्च किया गया तेरह जनवरी 2016 को। Next, India and which country has held thirteenth defence security dialogue recently? So यह वियतनाम के साथ इंडिया ने थर्टींथ डिफेंस सिक्योरिटी डायलॉग को हेल्ड किया। वियतनाम की बात करें तो पीएम नगुयन जॉन फुक है एंड कैपिटल हनोई है, करेंसी डोंग है। Next, urban under whom the government has uh, set up a technical expert group to examine and to provide indicators regarding malnutrition, stunting, anemia and C-section. So किसके तहत सरकार ने कुपोषण, स्टंटिंग, खून की कमी और सी सेक्शन के संबंध में जांच करने के लिए संकेतक उपलब्ध कराने के लिए एक तकनीकी विशेष समूह का गठन किया है? सो यह एक्सपर्ट ग्रुप जो कि प्रणीत पंत के द्वारा हेड, हेड किया जाएगा। And fourth one planet summit की बात करें, फोर्थ वन प्लानेट समिट जो कि ऑर्गेनाइज किया गया France, United Nations and World Bank के द्वारा एंड इस बार इसका थीम था let's act together furniture.
Next, which state has launched India's first fire park and Agni Seva platform? So यह उड़ीसा के द्वारा एंड उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा इसे लाया गया है। उड़ीसा की बात करें तो सीएम नवीन पटनायक है एंड सिल्वर सिटी के रूप में कटक जाना जाता है इंडिया में। रामसार साइट्स की बात करें तो Bhitarkanika mangroves, Chilka lake and Chilka lake जो कि रामसार साइट्स में इंक्लूड किया गया। Next, IPPB has collaborated with which payment processors to promote financial inclusions? So ये फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स के साथ कोलैबोरेट कर इस प्रोग्राम को लाया। एंड आईपीपीबी की बात करें तो फॉर्मेशन इसका 2018 में किया गया था। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है एंड टैगलाइन आपका बैंक आपके द्वार। एंड एमडीसीईओ की बात करें तो जे वेंकट रामू है, रामू है। Next, North East Cane and Bamboo Development Council has signed an MOU with which state और union territories to promote bamboo cultivations and entrepreneurship? So यह जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा North East Cane and and Bamboo Development Council ने साइन किया है इस एमओयू को to promote bamboo cultivations and entrepreneurship. Bamboo की बात करें तो इलेवेंथ वर्ल्ड बम्बो डे जो कि 18 सितंबर 2020 को मनाया गया एंड इस बार इसका थीम था बम्बो नाउ। इंडिया जो कि सेकेंड लार्जेस्ट बम्बो प्रोडक्शन है आफ्टर चाइना, चाइना फर्स्ट पे है। Next, which state cabinet has approved one time settlement scheme for traders? So यह पंजाब के द्वारा इस कैबिनेट स्कीम को लाया गया, इस स्कीम को लाया गया वन टाइम सेटलमेंट। पंजाब की बात करें तो रामसार साइट्स पंजाब में base conservation reservation sorry reserve Harike lake and Kanjli wetland जो कि पंजाब में Ramsar sites, Ramsar sites include किया गया है। नेक्स्ट, जपरो निरोगोजविक को किस देश का राष्ट्रपति के रू-, रूप में नियुक्त किया गया है? सो यह किर्गिस्तान के नए प्रेसिडेंट के रूप में इलेक्ट किया गया है। एंड बुक्स एंड ऑथर की बात करें तो unscripted conservation on life and cinema जो कि ऑथर किया गया है विंदु विनोद चोपड़ा एंड अभिजीत जोशी के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। Next, GDP gross domestic product will expand by 10.1% in financial year 2022 by ICRA. ICRA के रिपोर्ट के अनुसार जीडीपी जो कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में 10.1% एक्सपेंड दिखेगा। सो दोस्तों, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। इसका pdf आपको telegram चैनल पर मिल जाएगा। सो वीडियो को लाइक करें एंड, uh, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। So that's all from my side. Thank you and have a nice day.